नवरात्रि में किसी भी दिन किसी भी छोटी कन्या को दे दें, यह एक चीज़ चमक जाएगा आपका भाग्य, हर परेशानी तुरंत होगी खत्म। दोस्तों, शारदीय नवरात्रि सर्व सुख प्रदान करने वाली और आदि शक्ति माँ दुर्गा को समर्पित होते हैं। शारदीय नवरात्रि अश्विनी माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से शुरू होकर यह अश्विनी मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि तक चलती है और दसवीं के दिन विजयादशमी यानी कि दशहरा मनाया जाता है। इस बार यह शारदीय नवरात्रि 26 सितंबर से शुरू होकर और 4 अक्टूबर तक रहेंगे। 5 अक्टूबर को दशहरा यानी कि दसवीं रहेगी, यानी इस बार पूरे 10 दिन की यह शारदीय नवरात्रि रहेगी। नवरात्रि में नौ दिनों तक माता रानी के नौ अलग अलग स्वरूपों का पूजन किया जाता है। देवी भागवत पुराण के अनुसार पूरे साल भर पूजन से माँ इतनी प्रसन्न नहीं होती जितना शारदीय नवरात्रि में किए गए व्रत पूजन से हो जाते हैं, क्योंकि शारदीय नवरात्रि माँ को बहुत ही प्रिय है। और दोस्तों, इस बार की यह शारदीय नवरात्रि बहुत ही ज़्यादा खास है, क्योंकि इस बार की यह नवरात्रि में हर दिन कई दिव्य और दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं। इस बार व्रत पूजन का कई गुना अधिक फल प्राप्त होगा। शास्त्रों के अनुसार नवरात्रि के दिनों में माता रानी का पूजन करने से माता रानी अतिशीघ्र प्रसन्न हो जाती हैं और सभी कष्ट और दुख दरिद्रता का नाश कर देती हैं। माता रानी अपने भक्तों को मनचाहा वरदान देती हैं। नवरात्रि में वैसे तो माता रानी का पूजन और व्रत रखा जाता है, लेकिन नवरात्रि के दौरान सबसे ज़्यादा महत्व होता है कन्या पूजन का। माना जाता है कि माता रानी का व्रत और पूजन से इतनी प्रसन्न नहीं होती जितना कि कन्या पूजन से होती हैं। नवरात्रि में छोटी कन्याओं को छोटी छोटी कन्याओं को माता रानी का स्वरूप माना जाता है। कन्याओं को भोग लगाया जाता है और बदले में केवल आशीर्वाद मांगा जाता है। कन्याओं को प्रसन्न करने के लिए उपहार भी दिए जाते हैं। माना जाता है कि कन्याओं को अगर कोई भेंट दिया जाए तो वह उसे स्वीकार कर लें तो इसका मतलब है कि माता रानी ने वह भेंट स्वीकार कर लिया। जिन पर कन्याएँ प्रसन्न होती हैं, माना जाता है कि उन्हें माता रानी का आशीर्वाद मिल गया और माता रानी की कृपा से उन्हें मुँह मांगा वरदान प्राप्त होता है। नवरात्रि में वैसे तो हर दिन कन्या पूजन का विशेष महत्व होता है। हो सके तो आप यानी कि एक कन्या को भी बुलाकर उसका पूजन अवश्य करें। अगर ज़्यादा संभव ना हो तो जितना आपके पास सामर्थ्य है उतना आप कन्या को बुलाकर माँ का स्वरूप मानकर उनका पूजन जरूर करें और भोग लगाना चाहिए। लेकिन अगर ऐसा नहीं कर सकते, जैसे कि अगर आप एक तिथि से लेकर बहुत से लोग तीसरे दिन, पाँचवें दिन, सातवें दिन, आठवें दिन और नौवें दिन करते हैं।
तो आप सप्तमी, महाअष्टमी और नवमी के दिन विशेषकर ज़रूर करें। कन्याओं का पूजन इस दिन अवश्य करना चाहिए। सप्तमी, अष्टमी और नवमी दिन, खासकर अष्टमी और नवमी के दिन तो ज़रूर करें। दोस्तों, देश और दुनिया में जो कठिन परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है या फिर कई बीमारियों के चलते कई प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ता है, इन सभी समस्याओं से आप सुरक्षित रहेंगे। लेकिन जैसा कि शास्त्रों में वर्णित है कि कन्या पूजन के बिना, कन्याओं के आशीर्वाद के बिना नवरात्रि के व्रत और पूजन अधूरे रहते हैं। इस समस्या को दूर करने के लिए आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे वस्तु के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसे आप नवरात्रि के दौरान किसी भी कन्या को दे दें तो आपको नवदुर्गा माता का आशीर्वाद प्राप्त होगा। नवदुर्गा माँ की कृपा से जीवन में चली आ रही बड़ी से बड़ी परेशानी खत्म हो जाएगी। घर में सुख समृद्धि आएगी और जीवन खुशहाल हो जाएगा। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले माता रानी के नाम पर जय माता दी लिखकर कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और इसे माता जी की कृपा प्राप्त करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच, फ्रेंड के बीच शेयर अवश्य करें। दोस्तों, माता रानी की कृपा प्राप्त करने के लिए नवरात्रि के किसी भी दिन स्नान करके शुद्ध वस्त्र धारण करें। अब आप एक पानी वाला जटा वाला नारियल ले लें। इस पानी से अच्छी तरह से इसे धोकर एक साफ यानी बर्तन में रख लें, एक प्लेट में रख दें। अब माता रानी के सामने एक शुद्ध घी का दीपक जलाएं और सुगंधित धूप बत्ती जलाएं। अगर आपने अखंड ज्योति जला रखी है तो अलग से दिया जलाने की आवश्यकता नहीं है। इसके पश्चात अब आप माता रानी को किसी फल मिष्ठान का भोग लगाएं और भोग लगाने के पश्चात आप माता रानी को कुमकुम से तिलक करें। तिलक करने के बाद आप उसी कुमकुम से नारियल पर एक स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं और साथ में थोड़े से मखाने रख लें और उसमें यथा योग्य संभव दक्षिणा इक्कीस, ग्यारह, इक्यावन जितना आपके पास संभव हो दक्षिणा रख लें और फिर आप उसमें यानी कि एक दो लौंग रख लें, एक इलायची रख लें और इसमें कुछ आप वस्त्र वगैरह भी अगर आप देना चाहते हैं तो वस्त्र वगैरह भी रख लें। फिर आप यानी कि इसको माता रानी के सामने रख दें। दोस्तों, कन्याओं को इस दिन आप अपने घर पर बुलाएं तो कन्याओं को आप उनका सबसे पहले स्वागत करें पैर धोकर। पैर धोने के बाद फिर आप उन्हें अच्छे आसन पर बिठाएं और आसन पर बिठाने के बाद फिर आप उनके सर पर लाल चुनरी ओढ़ाएं और भोजन में आपको उनको खीर, पूड़ी, हलवा तथा आलू की सब्जी और छोले वगैरह सब्जी खिलाना चाहिए। खीर वगैरह उन्हें परोसें।
और लहसुन प्याज वाला इस्तेमाल कभी भोजन इस दिन ना दें, अन्यथा अनर्थ हो जाएगा। माता रानी जी कृपा नहीं करेंगी। कन्याओं को कुरकुरे वगैरह का पैकेट, चिप्स वगैरह का पैकेट बिल्कुल भी ना दें। इस दिन आप यानी कि अच्छी तरह से स्वागत करके उन्हें भोजन खिलाएँ और फिर आप भोजन कराने के बाद जब वो यानी भोजन कर चुके तो आप उन्हें यानी कि ये जो आपने नारियल, मखाने और इसमें लौंग इलायची आपने एक लाल कपड़े में बांध कर रखा है, जिसमें स्वास्तिक बनाया है, इसे आप माता रानी के चरणों के पास से उठाकर और आपको किसी एक कन्या को दे दे, संभव हो तो जितनी कन्याओं को आप अगर संभव, अगर आपके पास सामर्थ्य है तो अगर आप सामर्थ्यवान हैं तो आप जितनी कन्याओं को भोजन कराएँगे उतनी कन्याओं को आप यानी कि सबको दे दे। लेकिन अगर नहीं दे सकते तो किसी एक कन्या को बुलाकर ही इस दिन फिर आप ये दीजिएगा। किसी भी दिन, नवरात्रि के किसी भी दिन आप दे सकते हैं एक कन्या को। और अगर आप सभी कन्याओं को देना चाहते हैं जितना आपने सबको भोजन कराया तो ज़्यादा उत्तम रहेगा। तब तो माता दौड़ी दौड़ी चली आएंगी आपके घर। दोस्तों, इस प्रकार से ये उपाय जरूर करें और फिर उनके चरणों का स्पर्श करें और उन्हें प्रणाम करें, माता स्वरूप मानकर उन्हें विदा करें। और जब वो हंस हंस कर खिलखिलाकर आपकी ओर देख लें तो समझो माता रानी की कृपा आपके ऊपर बरसने वाली है। दोस्तों, नवरात्रि में किसी भी दिन छोटी कन्या को अगर आप लाल चुनरी भी दे देते हैं, लाल चुनरी में अगर आप सेव या फिर केले बांध कर दे देते हैं तो माता रानी दौड़ी चली आएंगी, आपका भाग्य उदय होगा, बड़ी से बड़ी परेशानी तुरंत हो जाएगी खत्म। माता रानी कृपा से आपके घर में सुख समृद्धि का वास होगा। दोस्तों, नवरात्रि में कन्याओं का पूजन करना सबसे महत्व माना गया है। कन्याओं का पूजन करने से माता रानी बहुत जल्द प्रसन्न हो जाती हैं। इतना वो भक्ति भावना और आपके पूजा पाठ से प्रसन्न नहीं होती जितना कि कन्याओं को भोजन कराना, कन्याओं को इस दिन स्वागत करना आपके लिए काफ़ी विशेष रहेगा। दोस्तों, इस दिन कन्याओं को अगर आप कुछ भी नहीं दे सकते तो आप इस दिन उन्हें इक्कीस, ग्यारह, इक्यावन, एक सौ आठ विशेष तौर पर दक्षिणा के रूप में भी आप दे सकते हैं। इससे माता रानी की कृपा बरसेगी, सुख समृद्धि घर में रहेगी, कभी भी धन की कमी नहीं होगी। दोस्तों, नवरात्रि में आप कन्याओं को कभी भी घर से बाहर ना भगाएं। कन्याएं देवी स्वरूप होती हैं। बहुत से लोग तो यानी कि रेडीमेड कपड़े वगैरह खरीद के बाहर से देते हैं, वो तो ठीक है, लेकिन जलेबी वगैरह या फिर आप बाहर से कोई चिप्स वगैरह, कुरकुरे वगैरह खरीद कर दे देते हैं तो ये अच्छा नहीं है। घर में आप इस दिन घर में पक्का भोजन यानी बनाएं और कन्याओं को खिलाएं, शुद्ध शाकाहार और खीर पूड़ी हलवे वगैरह खिलाएं। कन्याओं को हमेशा स्टील के बर्तन में, पत्तों के बर्तन में ही भोजन परोसें। कभी भी उन्हें भोजन कराते समय कभी भी इस दोनों, जैसे कि बहुत सारे बाज़ार से मिलते हैं आजकल प्लास्टिक वगैरह में, उसमें ना कराएँ, ये अशुद्ध माना जाता है। माता शक्ति, माँ दुर्गा शक्ति के ये कन्याएँ रूप मानी जाती हैं, इसलिए माता रानी की कृपा प्राप्त करने के लिए कन्याओं को उस दिन मान सम्मान दें। कन्याओं की थाली में आप एक लौंग जरूर रख दें उनके भोजन में, लेकिन जब वो जाने लगे तो उन्हें आप एक लाल कपड़ा ले लें, चुनरी ले लें, उसमें आपको एक नारियल रख लें, और जिसमें हमने बताया था कि स्वास्तिक अगर आप नहीं भी बना सकते हैं तो एक स्वास्तिक बन, बिना बना हुआ भी आप रख सकते हैं, एक नारियल और एक सेव रख लें और इक्कीस ग्यारह दक्षिणा रख लें। फिर इसे बांधकर माँ के चरणों के पास रख दें, फिर उसे उठाकर कन्या को आप दे दें, भेंट दे दें और उनसे आशीर्वाद मांग लें। भाग्य चमक जाएगा, किस्मत चमक जाएगी। तो इस प्रकार से उपाय जरूर करें। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माता दी।